अस्सलाम वालेकुम आज मैं बनाने वाली हूँ कीमा मटर। इसके लिए मैंने एक पाव कीमा अच्छे से धुल लिया। आप कोई भी कीमा यूज़ कर सकते प्याज मैंने चॉप कर ली, थ्री प्याज थी। मटर लिया है, एक कप फ्रेश मटर है। उसके बाद मैंने एक टोमेटो और थ्री चिली काट ली है। ये मैंने गरम मसाला यूज़ किया है। ये लाल मिर्च पाउडर, हल्दी, धनिया पाउडर, गरम मसाला पाउडर, अदरक लहसुन का पेस्ट। अगर आपके पास गरम मसाला पाउडर ना हो तो आप अदरक लहसुन पेस्ट के साथ गरम मसाला भी उसी में पीस सकते हैं मिक्सी में। आयल गर्म हो चुका था, उसके बाद मैंने वो जो सारा गरम मसाला लिया था उसको डाल दिया है। उसके बाद मैं प्याज डालती हूँ। प्याज हल्के हल्के फ्राई करिए, जब हल्की ब्राउन हो जाए। ब्राउन होने के बाद उसके बाद हम इसमें कीमा ऐड कर देते हैं। कीमा को अच्छी तरह चलाते हैं, जब हम्म, अच्छी तरह से चलाते रहते हैं। जब इसका पानी एकदम सूख जाए, उसके बाद हम अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देंगे। पेस्ट डाल के लगातार चलाते रहें कि अच्छी तरह से मिल जाए। दो तीन मिनट चलाने के बाद अब उसमें हम टमाटर और मिर्ची डाल देंगे। मटर डाल के फिर चलाइए। अच्छी तरह से चला के सब मिला लीजिए। उसके बाद जो हमने सूखे मसाले रखे थे वो डाल देते हैं। डाल के उसको अच्छी तरह से मिला लीजिए। कुछ देर चलाने के बाद हम इसमें नमक ऐड करेंगे। एक कप पानी डालकर अच्छी तरह से मिलाकर ढक करके रख देंगे कि जिस मटर गल जाए और कीमा अच्छी तरह से हो जाए।
दस से पंद्रह मिनट रखने के बाद उसको हमें फिर से चला लेना है। देखना है कि ये रेडी हो गया कि नहीं। पकने के बाद ये आयल छोड़ देगा। ये हमारा कीमा मटर तैयार हो गया है। अब इसको हम अच्छी तरह से सर्व करेंगे। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर करिएगा।